स्वागत से दोस्तों एक और फीर से हमारी यूटूब चनल सिकंदर स्टूडी शिंटर में जैसा कि दोस्तों मैं मैथ का चेप्टर 22 भी भी आई दो नमर में पुछे जाने वाले महत्पुन प्रस्णे के बारे में बताते जा रहा था इसी तरह से आज चलिए चेप्टर नमर 7 से जितने भी दो नमर में पुछे जाने वाले महत्पुन प्रस्णे बनते हैं उन सारे प्रस्णों को मैं आज के इस वीडियो में बताऊंगा इसके पहले चेप्टर नमर 6 तक के जितने भी दो नमर में के मात्पुन प्रस्ण थे सारे प्रस्टों को मैं बता दिया हूँ उन सारी वीडियो का लिंक आपको नीचे डिप्स को सुन रोखतें या तो आप हमारी यूटूब चनल के प्लेलिश में जाकर देख सकते हैं तो चलिए आज के वीडियो बहुत ही खास होने वाला है तो आप इस वीडियो को सुरु से अंतों तक दिखीगा और भी हार बोर्ड में विल्कुल ये इसी टाइप का कोसन आपको पूछा जाएगा ठीक है ना जिस टाइप का मैं कोसन आज बताने जा रहा हूँ विल्कुल उस टाइप का प्रस्ण को आपको अभिहास कर लेना है ये मैं नहीं बोल रहा हूँ कि बिल्कुल यही प्रस्ट आएगा बट हाँ ये मैं handed question grantee देता हूँ दोस्तों कि आज की इस वीडियो में जो प्रस्ट में मैं बताऊंगा उन सारे types का प्रस्ट आपको exam में आएगा जैसे मैं मैं 5 question बताया था 5 question में कम से कम तो 3 प्रस्ट जरूर आएगा दोस्तों बिल्कुल इसी type पे तो आप इस वीडियो को सूर्ज से आंथा तक देखेगा तो चलिए वीडियो को आश्टार्ट करते हैं question को सही से एक बार पढ़ लेते हैं समझ लेते हैं प्रस्ट नहीं यहाँ पे बोल रहा है वाई अच पर एक ऐसा बिंदू ग्याद करें जो बिंदू A नियामाग 6,5 बिंदू B का नियामाग है minus 4,3 से समधू रस्त है ठीक है ना समधू रस्त का मतलब समझाते हैं क्या होता है सबसे पढ़े हम रेखा खंड खीष लेते हैं एक रेखा खीष लेते हैं जिसका first point होता है और एहाँ last point एक middle point पर first point को हम यहाँ पे A मानते हैं otta आ और middle point को हम यहाँ पे P मानते हैं इसका नियामाग बोल रहा है कि Y अर्च पर इस्तीत है तो एक सच पे क्या होगा मेरा नियामाक 0 होगा और y İşte 30 के लिए हम y ही मांते हैं क्योंकि हमको पता नहीं कि वह कितना है तो यहाँ पर y ही मांते हैं अब बोला है कि ये सम्दुरस्ट है सम्दुरस्ट होने के लिए यहाँ पे एक रूल्स लगेगा तो यहाँ पे AP बरावर क्या हो जागा AP बरावर BP क्या हो जागा PB ठीक है न PB तो इसका क्या करेंगा आप स्क्वाइर कर देंगे यहाँ पे आप स्क्वाइर भी कर सकते हैं या तो छोड़ दीजे अब AP इन दोनों के बीच की दूरी निकाल लिजे दूरी सुत्र से A और P के बीच की दूरी निकाल लिजे B और P के बीच के दूरी निकाल लिजे और जो answer आएगा वह ही आपका हो जागा answer ठीक है न तो छली इस तरह से हम लोग solution करते हैं इसका हम square कर देते हैं अभी ही आप leak भी सकते हैं दोनों तरफ square करने पर ठीक है न तो यहाँ पर समदूरस्त है इसके लिए यह rules होगा ठीक है तो चली एपी बरावर यहाँ पर लगा देते हैं दूरी शूत्रे दूरी शूत्रे हमारा होता है रूड अंडर क्या होता है रूड अंडर x2 माइनस x1 क्या होता है x2 माइनस x1 इसका हो जागा whole square और यहाँ पर हो जागा plus क्या हो जागा पलस यहाँ पर लगाएंगे y2 माइनस y1 और इसका हो जागा whole square समझ गए न इसी तरह से equal to इस तरह से हो जागा आईये देखिए square है square square यहाँ पर काट भी शकते हैं तो यहाँ पर हम square कर देते हैं इस फिला plus y2 minus y1 का whole square यह हमारा हो गया formula इसका भी हम लोग square कर देंगे और यह देखिए square से root खतम हो जागा तो यह हमारा बचेगा x2 minus x1 का whole square तो x2 और x1 हम लोग निकाल लेते हैं x2 यहाँ पे देखिए फस्ट नियामक में देखिए यह दोनों के बीच में हम गयाद कर रहे हैं ap के बीच में गयाद कर रहे हैं तो x1 हमारा क्या हो जागा 6 हो जागा और x2 हमारा क्या हो जागा 0 हो जागा ठीक है नब p का नियामक देखिए 0, y तो यह हो जागा x2 x2 केतना हो जागा 0 तो यहां पे हम लिग सकते हैं 0-1 हमारे हमारे हो जागा 6 और इसका हम लोग कर देते हैं IoT और ये देखिए Spaceir से नुट खत्म तो उसका यहांपेpos लिख में देते हैं अब यहां पर देखिए y2 तो इसमें देखिए y2 कितना है तो y2 हमारा है जो y है, तो यहाँ पर y हो जागा, minus, y1 कितना है, तो y1 देखिए, एका नियामक में, y का कितना हो जागा, 5 है, तो यहाँ पर हो जागा 5, इसका कर देते हैं, square equal to, ठीक, इसी तरह से यहाँ पर देखिए, अब यहाँ पर क्या देखना, और फेवी में अब यह दोनों के बीच में देकर यह दोनों के पीच में देखिए क्या बोल रहा है एक डू गयाद करना एक स्थो यहां पर कितना माइनस है तो सफर queens इसमेंगा से तो माइनस ऐसमें गयाद कर्दिध यह तो यहां पर हो जागा देखे यह माइनस पीके हो घराईगा क्तों और राते हैं 10 वाई हैं माइनस वीकाय हो जाएक 25 25 स्टाइड एक घ्टाइंगे तो यहां पर छीन फरक यहां फरके नहीं पड़ए अधर चर्चो आउज़के हैं 11 में और यहां हो जागाने कि 3 दून जह right और प्लस में हो जागा यह हमारा हो गया अब है उसकौर यहां प्लस में है वाई सकौर में इसाट भी उस में है तो ब्राबर में है यह दोनों कट जागा वाई सहर से कट गया यहां पे 36 में से 25 को घटा दीजे तो 36 में से 25 को घटा देंगे तो यहाँ पे कितना बच जगा 11 कितना बच जगा 11 है ना अब यहाँ पे माइनस है 10y तो 10y हो जगा और equal to इस सेट देखिए 169 कितना हो जगा 25 और minus 6y हो जगा ठीक है अब इसको इस सेट लाते हैं माइनस 10y और प्लस में हो जगा 6y और equal to हो जगा 25 और माइनस में हो जगा 11 ठीक है ना माइनस में हो जगा 11 यहाँ पे घटा लेंगे तो कितना हो जगा यहाँ पे घटा लेंगे तो कितना हो जगा सॉरी दोस्तों यहाँ पे देखिए यहाँ पर पलस होगा ना पलस होगा तो यह दोनों जूड़ जागा घटेगा नहीं दोस्तों क्यूंकि यहाँ पर देखिए y a minus b के और इसकोर परता है a square minus 2 a b plus b square ना तब 25 हो जागा और यह जूड़ जागा दोस्तों तो 6 5 11 हो जागा 3 25 यानि की 61 हो जागा दोस्तों यहाँ पर हम गलत कर रहे थे तो यहाँ पर लीजेगा और यहाँ पर हो जागा minus 4y minus 4y घट कर equal to यहाँ पर इसक्त क्या था इस साइट था plus में तो इस साइट हो गया minus में हमें घटा लेते हैं तो घटाएंग तो यहाँ पर आ जागा 36 minus का 36 minus से minus कर जागा और 9 4 को कितना हो जागा 36 यहाँ पर y का जो आएगा value 9 आ गया यहाँ पर नियामक हम लोग क्या माने थे यहाँ से पी का नियामक आ गया जीरो और y का value 9 तो यही हमारा हो गया अंसर समझ गया न तो यह पर इसा बिंदू गयात करना था तो यह पर क्या हो जागा नियामक जीरो का मा नौ ठीक है नेक्ट प्रसने यहाँ पर देख लीजे बहुत नहीं असान प्रसने क्या बोल रहा है बिंदू-4,6 जो है बिंदू-6,10 और b का नियामक है यहाँ पर 3,8 को जोनने वाली रेखा खंड का एक अनुपात सोरी किस अनुपात में विवाजित करता है तो सबसे पर यहाँ पर एक रेखा खंड खिचते हैं यह हमारा रेखा हो गया हर्ष्ट बिंदू के यहाँ पर ए बानते हैं एक यहाँ पर नियामक दिवाए-6 और 10 दिया हुआ है बी का यहाँ पर नियामक निकालते हैं तो बी का नियामक यहाँ पर-3,8 और यह एक बिंदू दिया हुआ है इसको हम लोग मानते है P और P इसका नियामक देवाए माइनस और कॉमा 6 अब यह बोल रहा है कि किस अनुपात में विभाजित करेगा तो हम लोग अभी एम अनुपात एन के रुप में मान के चलिए हमारे कोई भी रेखा कर एम अनुपात एन के रुप में भी भाजित होता है तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे यहां पर नई मालूम है तो इसके लिए लिखेंगे माना की क्या लिखेंगे माना की अनुपात बराबर अनुपा बराबर अनुपार्थ बराबर हम लोग मान लेते हैं एम अनुपार्थ एन और इसका मान देते हैं के अनुपार्थ वन कुछ नहीं है तो इसका हम मान लेते हैं के और इसका मान लेते हैं वन तो एम अनुपार्थ एन का वैलू हो जागा के अनुपार्थ वन ठीक है न अब य एकस वन क्या हो जागा एकस वन बरावर माइनस से वाई वन निकालते हैं तो वाई वन बरावर हो जाता है दस ठीक है इसी तरह से हम लोग निकालते हैं इसमें देखें एकस टू एकस टू बरावर हो जागा मेरा माइनस चार और वाई टू बरावर हो जागा छे इसी तरह से को बाइब करने में तो यह हो जागा हमारा एकस ब्रभक हो जाएगा है यहां से हो जागा यहां से लगक फर्मूला लगाएंगे formula लगाएंगे क्या होता है हमारा formula x बरावर होता है aim x2 क्या होता है aim x2 plus in x1 बटा aim plus in अब x का value यहां पर कितना है देखी x का value p अनुपात में भी वाज़ित कर रहा न तो x का value यहां पर कितना हो जगा minus 4 और y का value 6 तो यहां पर हो जगा क्या minus 4 मान लेते हैं है यां पर मानना क्या है minus 4 होगा ही value यहां इसका i am का value क्या हो जगा Ф 10 का value देखी x2 का value इसी के cai Reverb 9 करने माइद चार क्यों सुरेब्सक् Madrid होता है रिया यहां पर हैं 12 का municipality यहां पर कि तो एट रिक ऊपर है cancel Š्वारी यहां पे हम थ्वड्याश मिस्टिक कर रहे हैं सुरी दोस्तों यहां पे थोड़ा सा मुझे मिश्टेक हो गया है तो चली इसको हम सुधार कर लेते हैं यहां पे सुधार करने के लिए क्या करेंगे इरेजर लेते हैं पहले यहां पे सुधार कर लेते हैं दोस्तों चलिए इसको सबसे पहले हमें रेज कर लेते हैं इसके लिए छामा चाहते हैं चलिए आगे देखते हैं देखे यहाँ पर क्या करना है A और B के बीच में निकालना है हमको तो A का नियामक जो हमारा दिया हुआ ही X1 यह 1 हो जागा ठीक है न तो यहाँ पर X1 बरावर हो जागा माइनस से और Y1 बरावर हो जागा 10 ठीक है अब यहाँ पर B का नियामक कितना है तो इसका हम लोग माल लेते हैं X2 परावर यहाँ पर हो जागा 3 और Y2 बरावर हो जागा मेरा माइनस 8 अब यहां से Logan का हमारो नियामक दिया हुए न तो B का नियामक दिया हुए मा इनस 4,6 यह होजगा एक बरावर माइनस 4 और य बरावर होजगा छे फिकना यहां पर नियामक जो डिया ऑथ अब यहां पर फ्रॉर्मुला दिया हुए, देखकिह हो जागा 4 य का बहलू छे 6 तो माइनस 6 होजागा, A मनुपात, A नित्यानि कि यहां पर होजागा, क्या? K पलस 1, यही न होगा, बिल्कुल यही होगा, चली आगे सुलूसन कर लेते हैं, देखे, K में माइनस 4 से गुना होगा, तो माइनस 4 का K हो जागा, और माइनस में हो जागा 4, 3K और यहां पर जाएगा माइनस 6 ठीक है अब यहां पर देखें माइनस 4K और यह जाएगा दो बटटा साथ अब हम लोग के नुपास पर यहां पर निकलना चाहते हैं तो यहां पर निकलेगा हमारा नुपास साथ आएग वहाराो साथ आया है तो यही हमारा निकल जागा यही हमारा अंसर हो गया नेक्ट यहां पर देख लो बोल रहा है के का मान ग्याद करें यदि बिंदू इतना इतना से सन रेख है बहुत यह असान इंपरसने दोस्तों सबसे पर यहां पर लिखना है सोलूशन नियामक दिया हुआ है पहला हम नियामक माल लेते हैं एक का नियामक दिया हुआ है दो कामा तीन ठीक है इसी तरह से बी का नियामक दिया हुआ है चार कामा के दिया हुआ है और सी का नियामक दिया हुआ है छे कामा थीरी यहां से के का भेलू गयाद करना है जिसके यहाँ पे सन रेखी है तो यहाँ पे देखे ग्याद कर लेते हैं X1 सबसे पहले X1 ग्याद कर लेते हैं X1 यहाँ पे हो जागा 2 और यहाँ पे Y1 हो जागा 3 इसी तरह से यहाँ निकाल लेते हैं X2 X2 हो जागा यहाँ पे 4 और Y2 हो जागा यहाँ पे कितना हो जगा K इसी तरह से यहां से निकाल लेते हैं X3 बराबर 6 और Y3 बराबर हो जाता है अब यहां पर क्या करते हैं संड्रेखी है संड्रेखी है ना तो संड्रेखी होने के लिए संड्रेखी है संदेखी होने के लिए हम लोग फर्मूला जानते है x1 into y2 minus y3 ठीक है ना और पलस यहाँ पे होगा x2 x2 परावर हो जागा y3 minus y1 पलस में हो जागा x3 x3 परावर हो जागा y1 minus y2 और equal to हो जागा 0 यह हमारा फर्मूला हो जागा ठीक है नो इसलिए यहाँ पर लगा लेते हैं x1 का वैलू यहाँ पर कितना है 2 है तो 2 हो जागा y2 का वैलू यहाँ पर कितना है तो y2 का वैलू यहाँ पर के है minus y3 का वैलू कितना है तो y3 का वैलू 3 है तो 3 हो जागा और यहाँ पर हो जागा पालस X2 का value यहां पर कितना दिया हुआ है X2 का value यहां पर 4 हो जागा तो 4 हो गया minus Y3 का value यहां पर कितना दिया हुआ है minus Y1 का value कितना दिया हुआ है Y1 का value यहां पर हो जागा Y1 का value यहां पर हो जागा 3 यहां भी 3 है ना तो 3 हो जागा ठीक है तो चलिए आगे देखते हैं यहां पर प्रस्ट में कुछ छूटा हुआ है तो नहीं यहां पर देखी दोस्तों माइनस होगा यहां पर माइनस है प्रस्ट में यहां पर माइनस होगा तो यहां भी माइनस होगा और यहां भी माइनस होगा तो यहां भी हमारा माइनस हो है य-1 का value 3 है और वnda कर्या तो यह हुझा ही जिरो ठीक है अब यहां पर आगे करते हैं कि कर लेते हैं में कि के माइनस 30 पलर यहां पर कर लो माइनस माइनस पलस हो जगा याइँ माइनस माइनस च्रिण से में चॉट कीमागई तो सब्सक्षोज जागा माइनस के 12 प milligram से होगा तुонд के मैंनस तिन दूना छे है यहां पर इदखें को मैंनस मैं पालस 3 3 6 और 6 24 यहां मैंनस में हो जागा 24 और यहां पे अजहर यहां पर बव कि इतना है माइनस न चाहर की न चैनल आगा और закончее थे तक तो के कि यानि कि minus 30 और प्लस में 18 और बरावर में हो गया 0 यानि कि minus 4 k और यहां पे जागा माइनस यहां पर 12 गटाएंगे तो 12 और एकल टो जीरू इसको को चल लेल चल जाएंगे तो के बरावर हमारा हो जागा 12 बट्टा का 4 ओ भी माइनस में चर्थ यहां पर के का भाईलू आएगा 5 थीरी आ गया है कि सब्सक्राइब इतना और इतना खेबिच के दूरी निकालना बहुत ही आशान प्रस्निदी ईहां पहले है स्लूशन एक का नियम खमरा दिया हлагए मैनस पाथ कॉमा साथ बी-का नियमक दिया हूं मैनस लगारी और यहां से एकस वन का भेविलुनिका लेंगे तो आज जागा रीवाय,czne, जल साथ एकसटी का भेविलु निका लेंगे तो मैनस हन और वाइट्यू का भाइट्यू गलेंगे तो फिर 2 इहाँ गयाम अब यहां पर क्या करना है डूरी शुत्र लगाना है तो दूरी सुट्र से अधिन और plus y2 minus y1 का whole square यहां से लगाए रहेंगे x2 कितना है x2 हमारा दियाओ यहां पर root under हो जागा यहां पर x2 क्या दियाओ है जो हमारा value दियाओ value को यहां पर रख लिंगा चलिए यहां पर मान को रख लिजिए और मान को रखनी के बाद इसको solution कर दिजिए answer आजागा x2 का value यहां पर कितना है तो minus 1 है तो minus 1 रख लेते हैं minus यहां पर formula से है और x1 का value minus 5 है ते हां पर minus minus कि आओ जाएगा plus और इसका कर देंगे whole square plus y2 का value यहां पर 3 है minus y1 का value कितना है? 7 हो जागा इसका whole square ठीक है यहां पर root अंडर रहेगा गटा लेंगे चर्चों के कितना हो जगा 16 और प्लस में यहां पर हो जगा 4 चर्चों के यहां पर 16 और 32 और इसको निकालेंगे तो चर्चों के 16 तो 32 यानि कि 4 root 2 आ जागा आपका यहां पर देख लो उस बिंदू का निर्दे सांग याद करें जो बिंदू इतना और इतना को मिलाने वाली रेखा कंड को दो अनुपात तीन के अनुपात में विवाजित करता है तो सरसे पहले यहां पर एक का नियामक हमारा दिया हुए कितना माइनस बबरावर दिया हुए दो अनुपात थीन ठीक है यहां से फर्मूला लागा लेंगे एक्स बरावर लगा लेंगे क्या होता है हमारा फर्मूला mx यहाँ पर फर्मूला होता है mx फर्मूला यहाँ पर लिख लेते हैं हम एक बार mx2 क्या होता है mx2 plus nx1 बट्टा में हो जागा m plus n ठीक है तो यहाँ पर रख देते हैं मान और इधर में y का वेलू निकालेंगे y बराबर हमार हो जागा m y2 plus n y1 बट्टा in plus n n y1 यहाँ पर मान को रख देजिए x बराबर m का वेलू कितना दियो है तो 2 into x2 का वेलू कितना है तो x2 अब दूसरे देखिए x2 इसको देखिए तो x2 कितना हो जागा 4 तो यहाँ पर जागा 4 plus n का कितना दियो है तो 3 x1 कितना हो जागा तो minus 1 तो यहाँ पर हो जागा minus 1 और बट्टाम हो जागा 2 plus 3 ठीक है किसी तरह से यहाँ पर कर लिजे y बराबर m का वेलू यहाँ पर 2 into y2 y2 देखिए यहाँ पर कितना हो जागा minus 3 तो minus 3 हो जागा पलस ईन का भालू यहां पर कितना बाउन जागा थीरी और वाई-वन 송ं कि यहां पर एक अन्य उर्फ में देखें थेज़ाए वाई-वन का भालू साथ है तो एहां पर साथ हो जागा और फट्टा इम पाहीन यानिकी दो पलस का 3 ठीक है x बरावर यहाँ पह जगा 4 दूनी लुक्ष तो x और y का वेलू निकल गया y का वेलू यहाँ पह जगा 3 तो यहां पर निकालेंगे एक सब को मा यह कुट बड़ावेंस स पर गेंगे लिए और आपका यह ली के सब्सक्राइब